बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मेरी प्यारी बहनों, Ayesha food and tips channel में आपको वेलकम करती हूँ। हमेशा की तरह आज फिर मैं आपके लिए बहुत ही यूनिक और ज़बरदस्त टिप्स लेके आई हूँ। गर्मियों के हवाले से टिप्स लेके आई हूँ। गर्मियाँ स्टार्ट हो गई हैं, बच्चों की यूनिफॉर्म तो हर माँ को धोना पड़ती है, तो नील अगर ज़्यादा लग जाए कपड़ों पे तो भी परेशानी और अगर नील कम लग जाए तो भी परेशानी। तो आज मैं आपको बेहतरीन हल बताऊँगी कि किस तरह आप बच्चों की यूनिफॉर्म को नीट एंड क्लीन रख सकती हैं और घर की बहुत सारी टिप्स जो कि हमारे घर में इस्तेमाल होंगी। तो मेरी प्यारी बहनों, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, तभी आपको वीडियो की समझ आएगी। वीडियो को प्लीज़ स्किप मत कीजिएगा, बहुत मेहनत से वीडियो बनती है। So let's get start the video. तो चलते हैं जी टिप नंबर वन की तरफ। अक्सर ऐसा होता है कि जब भी हम कपड़ों को नील देने लगते हैं, एक तो नील बहुत ज़्यादा लग जाता है और दूसरा हमारे हाथों पे लग जाता है। आपने क्या करना है, पानी के अंदर वन टेबल स्पून नमक डाल देना है और फिर आपने उसके अंदर जिस कपड़े को भी नील देना है वो आपने उसके अंदर डाल देना है। इससे आप देखेंगे कि जब भी आप कपड़े को नील देंगे, नमक डालने की वजह से आपका कपड़ों को, कपड़ों के ऊपर नील के दाग नहीं आएंगे और नील पूरे कपड़े पे एक जैसा ही लगेगा, कहीं से ज़्यादा और कहीं से कम नहीं होगा। तो मेरी इस टिप को आपने ज़रूर फॉलो करना है। और बच्चों की यूनिफॉर्म को जब नील देते हैं तो स्पेशली माओ को ये मसला फेस करना पड़ता है। तो आज के बाद इस मसले का हल मैंने कर दिया, इंशाल्लाह आपको वीडियो पसंद आएगी। ये देखें, इस पजामी को नील बहुत ही ज़बरदस्त आया है और कहीं से भी ये ज़्यादा नहीं है, कम नहीं है, बिल्कुल बराबर नील आया है और हाथ भी बिल्कुल चमकदार और एकदम साफ़ हो गए हैं, हाथों पे भी नील नहीं लगा। तो कैसी लगी मेरी प्यारी बहनों आज की ये ज़बरदस्त नील वाली टिप? उम्मीद है आपको ये टिप अच्छी लगी होगी। कमेंट में अपना नाम और सिटी का नाम ज़रूर लिखिएगा। तो चलते हैं जी टिप नंबर टू की तरफ। अक्सर ऐसा होता है कि जब हम हेल्पर से कपड़े धुलवा रहे होते हैं, ऑफ वाइट कपड़े की या कुर्ते की शलवार को अगर गलती से नील लग जाए तो उसे कैसे उतारा जा सकता है कि फिर से कपड़ा ऑफ वाइट हो जाए। तो इसके लिए हमने क्या करना है, पानी को गर्म कर लेना है और उसके अंदर हमने वन टेबल स्पून नमक ऐड कर देना है। रॉबिन की ब्लीच तो हर घर में ही होती है, अगर नहीं तो बाज़ार से ले आएँ। तो आपने क्या करना है, वन टेबल स्पून इसमें ब्लीच ऐड कर देनी है, ज़्यादा ऐड मत कीजिएगा। तो आप देखेंगे कि जैसे ही ब्लीच, नीम गर्म पानी इसके अंदर और नमक डला है तो इंशाल्लाह हमारा ये जो, हमारे जो शलवार के ऊपर नील लगा है बच्चे की पजामी के ऊपर, जो कि ऑफ वाइट थी और अब ये नील की वजह से ब्लू हो गई है, तो इसको हमने दोबारा से ऑफ वाइट करना है ताकि कुर्ता और शलवार एक जैसे दिखें। तो हेल्पर्स को बाज़ों का समझ नहीं आती तो वो नील देकर कपड़े को इस तरह ख़राब कर देती हैं। तो आपने, मैंने सोचा कि मैं इस तरह घर में पहले ये ट्राई करूं और फिर अपनी बहनों को भी बताऊं। इंशाल्लाह रिज़ल्ट बहुत ही ज़बरदस्त और मुझे औसम मिले थे। तो ये देखें, हमारी पजामी कुर्ते के साथ की ऑफ वाइट हो चुकी है, एकदम से नील इसके अंदर से गायब ही हो गया है, जादू ही हो गया है।
तो मेरी प्यारी बहनों, इस टिप को आपने लाजमी फॉलो करना है। इंशाल्लाह इस टिप से आपको फ़ायदा होगा और आपके पैसे भी बचेंगे। तो ये देखें, पजामी फिर से ऑफ वाइट हो गई है। अब कुर्ता और शलवार एक जैसे हो गए हैं, जिसके ऊपर गलती से नील लग गया था। तो मेरी इस टिप को आप भी फॉलो करें और अपने घर में नील को आप हटा भी सकती हैं और ज़्यादा या कम नील किस तरह देना है ये भी आप सीख सकती हैं। तो ये देखें, कुर्ता भी ऑफ वाइट था और पजामी या शलवार भी ऑफ वाइट हो चुकी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैं आपको निचोड़ के भी दिखा रही हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त रिज़ल्ट आया है और नील एकदम गायब हो गया है। तो कैसी लगी आपको आज की टिप? तो ये टिप भी मैंने पहले ख़ुद आजमाई है, फिर आपके साथ शेयर की है। I hope कि आपको पसंद आई होगी। तो ये देख सकते हैं, रिज़ल्ट आपके सामने है। आप भी घर में इस तरह नील उतार सकते हैं और दे भी सकते हैं। तो फ्रेंड्स, चलते हैं अगली टिप की तरफ। अगर हम घर में नया झाड़ू ले आएँ तो आजकल क्योंकि महंगाई बहुत ज़्यादा है तो वो बहुत जल्दी खुल जाता है। उसकी जो नोट लगी होती है बहुत जल्दी खुल जाती है और तिनके बहुत गिरते हैं। तो आज इसका एक मैं हल लेके आई हूँ। आपने सबसे पहले सीज़र की मदद से ऊपर वाला मदद से ऊपर वाला पार्ट इसका कट कर लेना है और उसके बाद मैं आपको एक जादुई तरीका बताती हूँ। आपके घर में चार्जर तो होगा, तो चार्जर की जो लीड होती है ना, बस आपने वो ही ले लेनी है और उसको आपने जिस जगह पे झाड़ू वालों ने गिरा लगाई होती है तो आपने वहाँ पे ये चार्जर वाली नॉट लगा देनी है। इसको मज़बूती से आपने बांधना है और ऊपर वाले सिरों को आपने कट कर देना है। तो आप देखेंगे कि आपका झाड़ू ज़्यादा देर तक चलेगा और इसमें से तिनके नहीं निकलेंगे और बार बार आपको झाड़ू को बांधने की झंझट भी नहीं होगी। तो मेरी प्यारी बहनों, कैसी लगी ये टिप आपने मुझे ज़रूर बताना है। आप अच्छे अच्छे कमेंट किया करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक भी कर दिया करें ताकि हमारी हौसला अफजाई हो। चलते हैं जी आज की फोर टिप की तरफ। फोर टिप ये है कि आप आजकल मेथी का बहुत ही अच्छा सीज़न आया हुआ है, बजाय इससे कि बाज़ार से लें, अपने पैसे बचाएं, थोड़ी बहुत आप मेथी ले आएँ और उसे धूप में सुखा लें। और इसके जो ऊपर फूल होते हैं बहुत ही अच्छी इनकी खुशबू होती है। हाथों के ऊपर अच्छी तरह मसल लें, मसल के आपने एक बॉक्स में इसे भर लेना है। ऑलरेडी मैंने इसमें मेथी डाली हुई है, लेकिन आपको दिखाने के लिए मैंने सोचा कि आजकल रमज़ान मुबारक है तो ये टिप भी आपके बहुत ही काम आएगी। पकोड़े तो सभी को पसंद होते हैं, पकोड़ों में डालें या कोई भी आप कॉन्टिनेंटल सालन बना रही हैं, डिश बना रही हैं, तो उसमें तो ये मेथी लाजमी डलती है। धनिया हो गया, मेथी होगी, कॉन्टिनेंटल खानों की ये जान होती है। तो मेरी प्यारी बहनों, ये टिप आपको कैसी लगी बताइएगा ज़रूर। आज की टिप नंबर फाइव ये है कि आपके घर में अक्सर जो टावल होते हैं वो बहुत ज़्यादा पीले पड़ जाते हैं ज़्यादा यूज़ करने की वजह से, तो उनके ऊपर पिलाहट आ जाती है। तो आपने क्या करना है, वही ब्लीच वाला पानी जिसमें मैंने ऑफ वाइट शलवार को उसके ऊपर से नील उतारा था, उसी के अंदर आपने डिप करके इसे 10 मिनट के लिए रहने देना है। तो आप देखेंगे टावल आपका एकदम न्यू हो जाएगा। टिप नंबर सिक्स ये है कि हमारे जो किचन टावल होते हैं, किचन दस्तरखान होते हैं, मैट होते हैं, उनको धोएं। कैसे धोएं तो आज मैं आपको बताती हूँ। आपने पानी को कर लेना है गरम, उसके अंदर वन टेबल स्पून भर के बड़ा वाला चम्मच आपने सर्फ का डाल देना है। तो बेकिंग पाउडर भी हाफ़ टी स्पून डाल लें अगर अवेलेबल है। तो इसके अंदर आपने ये पौने दस्तरखान डाल देने हैं, जिनको पराठे बना बना कर हम लोग चिकना कर देते हैं और बहुत ज़्यादा इनके अंदर चिकनाई आ जाती है जो कि उतरती नहीं है, उतरने का नाम नहीं लेती। तो इस तरह नीम गर्म पानी से ज़्यादा गर्म पानी होगा, उसके अंदर गर्म पानी में आप ये डालेंगे, उसमें सरफ डला हुआ है तो आप देखेंगे थोड़ी देर आप इसे हिलाएंगे, घुमाएंगे तो इसके ऊपर जो ऑयल है वो ऊपर आ गया, चिकनाई इसके अंदर से निकल जाएगी। एक दो दफ़ा आप इसे अच्छी तरह वॉश करेंगे तो पौने हमारे बहुत ही अच्छे साफ़ हो जाएंगे। ये चिकनाई आप देख लें। और फिर कपड़े धोने वाले साबुन से आप इसे वॉश करेंगे तो हमारे पौने दस्तरखान बहुत ही अच्छे साफ़ हो जाएंगे। किचन को साफ़ सुथरा रखना औरत ही की ज़िम्मेदारी है, तो किचन को साफ़ सुथरा रखा करें ताकि आप सुगड़ कहलाएं। तो मेरी प्यारी बहनों, सफाई वैसे भी निस्फ़ ईमान है, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने घर की किचन की क्लीनिंग का ख़ास तौर पे ख़याल रखें। मुझे उम्मीद है कि आज की आपको सभी टिप्स बहुत ही अच्छी लगी होंगी, लेकिन जो खास जो आपको टिप अच्छी लगी उसका नाम बताइएगा। तो देखें पौने अल्हम्दुलिल्लाह कितने साफ़ सुथरे, नीट एंड क्लीन और चिकनाई से पाक हो गए हैं। इसके साथ ही मुझे दीजिए इजाज़त, इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मैं जल्द ही आऊँगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।